अगर आपको कैलकटा का ऑथेंटिक काठी रोल का तलब आता है तो इंटेंशन नॉट क्योंके सिलिकुरी में आ गया है 34 चौरंगी लेन यहां पर आपको बहुत सारा वराइटी मिलेगा काठी रोल का वेज में नॉन वेज में आज हम यहांगा कुछ special dishes try करने वाले है यह रहा मेरे हातों में 234 चौरंगी लेन का रोल आपको बतादे है पैकेटिंग इस काफी नाइस बहुत अच्छा पैकेटिंग है अगर यहां पर आपको ग्रीन देखते है यह वेज है अगर रड दिखते है नॉन रज है यहां पर जो वेज वाला है यह काफी interesting सा रोल है actually this is called समोसा धमा का रोल yes guys यह तो मैं सिली गुडी में first time सुन रही हूं समोसा रोल so let's try it out and making का बात किया जाए तो काफी hygiene way में यह लोग बनाते है and मुझे काफी अच्छा लगा इनका making process देखके क्योंकि बहुत hygiene maintain किया हुआ था and quality भी अभी let's see खा के पता चलेगा so यह रहा मेरा समोसा धमा का रोल and इसमें आपके दो category आते हैं एक है छोटू and एक है लंबू इदर small and big नहीं रखा गया and इसका price है छोटू बाला का 69 and जो लंबू है इसका दाम है 129 so let's taste this यह है हमारा लंबू बाला इसमें काफी इंडियन सॉस का फ्लेवर आ रहे है क्योंकि जेनरली रोल में हम सॉस मेयो यह सब ट्राइ करते हैं लेकिन इसमें मुझे मिंट का फ्लेवर आ रहे है then इंडियन चटनी होती है उसका फ्लेवर है and of course समोसा का फ्लेवर है कभी सोचा नहीं था कि समोसा का भी रोल बन सकता है लेकिन यहां खाके तो लग रहे है कि अगर आपको इंडियन भी खाना है रोल भी खाना है वेज भी खाना है then this is perfect option for you best seller है यहां का this is classic chicken roll अभी जब से यह खुला है so यह रहा मेरा classic chicken roll यह भी मैंने लंबू साइज महीं मिला है इसका भी प्राइस जान लेते है so इसका प्राइस है classic chicken roll का इसमें छोटू एवेलेबल नहीं है इसका प्राइस है 169 तो लेट्स ट्राइट आउट इसको काफी अच्छे से रोल किया गया है इसमें से फ्लेवर थोड़ा सा हटके टेस्ट है जो बाकी हम लोग नॉर्मल रोल खाते है सिलेगुरी में उससे इसका टेस्ट बोला जाए तो थोड़ा हटके है उतना जादा ओली भी नहीं है you can see उतना जादा इट इस नॉट ओली अलसो और चिकन का टेस्ट भी अच्छा लग रहा है और उसके अंदर अनियंस बगेरा का भी क्वांटिटी अच्छा है तो आई लाइक दिस मुझे अच्छा लगा रिकमेंड यू तो ट्राइट आउट अब पता चला यहां का बेस्सेलर क्यों है अब यहां पे स्रफ रोल नहीं गाईज बलकि यहां पे मॉमो का भी ऑप्शन है और इस इस माई ग्रेवी चिकन मॉमो और मॉमो का शेप आई विल शो यू कितना सुंदर लग रहा है तो इसमें आपके 6 पीसेज है वित मेयो और केचप इसका प्राइज भी आई लेट यू नो इसका प्राइज है ग्रेवी चिकन मॉमो का 189 जो लेट्स ट्राइट आउट एक कट करते हैं काफी सॉफ्ट है काफी सॉफ्ट है गाईज और इसका शेप हलका सा मोदक यसा नहीं रग रहा आप लोग को इसमें यहां का जितना भी रोल वगेरा खाया ना उसमें जो फ्लेवर आ रहा है वह एकदम मेयो या एकदम वैसा नहीं बल्कि इसके जो मसाले जैं इसमें तोड़ा सा इंडियन टच है जो कि बेस्ट बात है तो गाइस मैंने यहां पे जो रोल वगेरा खाया लेकिन मेरे को जो लग रहा था कि यहां का समोसा रोल थोड़ा सा अजीव होगा लेकिन I must say वो मुझे सबसे जादा अच्छा लगा यानि कि मुझे डिसपॉइंट तो नहीं किया चलिए अब आपको लोकेशन के बारे में भार फिक हें लोके यहां पर चासकते हो यहां पहा को खाया जरूर्पार आपको को लगा थाक्यू